Hello guys, तो कैसे हैं आप सब? और मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त railway gamestar. तो जैसा कि मैंने आज कहा था कि मैं आपको आज maitree express का जर्नी दिखाऊंगा, तो यहाँ पे हो जाइए तैयार, क्योंकि आज शुरू होने जा रहा है एक इंटरनेशनल ट्रेन का जर्नी, वो भी गेम में। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज का हमारा जर्नी का। फिलहाल हम लोग आप यहाँ पे देख ही सकते हो कि हम लोग कोलकाता स्टेशन से डिपार्ट करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। और ये maitree express का साइन बोर्ड आपको दिख रहा होगा, नेम बोर्ड। और ये जनरेटर कार जा रहा है, इसमें बंगाली में लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा बांग्लादेश रेलवे ऊपर में लिखा हुआ है। वैसे मैंने ट्रेन तो डिटेल में आपको दिखाया था, पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था ट्रेन को डिटेल से। तो फिलहाल स्पीड को थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं और ट्रेन देखने में कैसा लग रहा है ज़रा मुझे कमेंट्स में बता देना। अभी मैं सामने के साइड में आपको लेके चलता हूँ और यहाँ पे आप लोग फ़िलहाल एक चीज़ देख सकते हैं कि हम लोग एक ग्रेडियंट चढ़ाई करने वाले हैं। अभी हम लोग दूसरे शब्दों में हम लोग थोड़ा सा ऊंचाई में चढ़ने वाले हैं, हिल क्लाइंबिंग करने वाले हैं। वैसे हिल तो है नहीं है, लेकिन कुछ वैसा टाइप का ही आपको हल्का फुल्का फील आएगा। वैसे हिल क्लाइंबिंग से याद आया, आपने हिल क्लाइंबिंग गेम खेला है क्या? वैसे मैं तो बहुत खेला करता था जब मैं छोटा था। अगर आप भी खेलते हो तो मुझे ज़रा कमेंट्स में बता देना। और आज हमको जो लोको मिला है वो है 16569R road number के साथ में WDM 3A Malda state का लोकोमोटिव है। और मुझे ज़रा कमेंट्स में बता दीजिएगा कि क्या ये रेगुलर लिंक है या फिर ये ऑफ लिंक है। आप कमेंट्स में ज़रूर से बताइएगा, मैं ज़रा आपके आंसर्स देखना चाहता हूँ। फ़िलहाल यहाँ पे रेड सिग्नल हमको मिला है, मैं ट्रैक मॉनिटर ऑन करके देख रहा हूँ। और सामने से गाइस देखिए कोई ट्रेन आ रही है, आपको भी दिख रहा होगा। सामने से कोई ट्रेन आ नहीं रही है, वैसे वो रुकी हुई है। वैप 4 के साथ में एक एक्सप्रेस ट्रेन वो रुकी हुई है। और मैं F7 on कर देता हूँ जिससे ट्रेन का नेम्स मुझे पता चलेगा। देखिए लेफ्ट साइड से एक गुड्स ट्रेन आ रही है, वैग 9 के साथ में BCNA के साथ एक गुड्स ट्रेन का क्रॉसिंग चल रहा है लेफ्ट साइड से। हम लोग फिलहाल यहाँ पे रोक देते हैं ट्रेन को क्योंकि रेड सिग्नल मिला है। और क्यों रेड सिग्नल मिला है ये तो आपको पता ही होगा। मैं आपको सामने से दिखा देता हूँ। ये देखिए हमारे ही ट्रैक्स पे ये वैप 4G खड़े हैं और ये देखिए ये डिपार्ट कर रहे हैं, हॉन्क मार के, हॉर्न बजा के डिपार्ट कर रहा है वैप 4। और देखो हेडलाइट्स भी ऑन कर दिया इसने। और कैसा लग रहा है गाइस मुझे ज़रा बताना, ये नज़ारा कैसा लग रहा है। यहाँ से आप लोग देखो, व्यू देखो कैसा लग रहा है वैप 4 का क्रॉसिंग। 22823 WAP 4 कौन सा स्टेट का था? NCR।
तो NCR से है ये लोकोमोटिव, जो कि यहाँ पे हमको अभी हम लोग दमदम जंक्शन के आउटर पे रुके हुए हैं। ये वाला जो ट्रैक्स है होपफुली शियालदा के साइड में जाता है, अगर मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ तो। वैसे आप लोग कमेंट्स में बता देना मैं गलत बोल रहा हूँ क्या। और आप लोग ट्रैक साउंड सुन लो ज़रा, मैं थोड़ा चुप हो जाता हूँ क्योंकि यहाँ का ट्रैक साउंड काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो कैसा लग रहा है इस ट्रैक साउंड्स? मुझे सुनने में काफ़ी मज़ा आ रहा था, इसीलिए मैं थोड़ी देर चुप हो गया था क्योंकि मज़ा आ रहा था सुनने में, बिल्कुल रियल वाली फील आ रही थी। और अभी आप देखोगे कि हमारा जो सिग्नल है वो हमको मिल जाएगा जैसे ये ट्रेन यहाँ से मतलब हमारे ट्रैक्स को खाली कर देगी। आपको दिखेगा अभी, रुक जाइए मैं आपको दिखाता हूँ। सामने वाला सिग्नल पे ज़रा गौर कीजिए, आपको दिख जाएगा। ये एसी कोचेस थे जो कि अभी पास हो रही है। ये देखिए हमारा ट्रैक्स क्लियर हो चुका है, लेकिन सिग्नल अभी तक मिला नहीं है, बस मिलने ही वाला है। चलो देखते हैं कब तक मिलता है सिग्नल। अरे हमारा ट्रेन पीछे कहाँ जा रहा है? हमको थोड़ा सा और आगे बढ़ना चाहिए, थोड़ा सा और सामने बढ़ के फिर मैं रोकता हूँ हमारे ट्रेन को। और वैसे तो अब तक सिग्नल मिल जाना चाहिए था हम लोगों को, लेकिन मिला क्यों नहीं है मैं भी यही सोच रहा हूँ। देखते हैं इस कब तक सिग्नल मिलता है। और हाँ गाइस, रिसेंटली जो है 200K subscribers हमारा क्रॉस हो चुका है हमारे फैमिली में, और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ आप सभी के वजह से हुआ है, क्योंकि अगर आप सब ने इतना सपोर्ट नहीं किया होता तो आज हम लोग यहाँ पे मतलब यहाँ तक नहीं पहुँच पाते। तो आप सबको बहुत बहुत ही शुक्रिया। तो मुझे तो यार बहुत अच्छा लग रहा था जिस दिन मैंने ये देखा। यूट्यूब ने भी मुझे अलग से नोटिफिकेशन भेजा था that you have completed 200K subscribers. तो गाइज़ आप सभी को बहुत बहुत thanks मुझे 200 सब्सक्राइबर्स तक पहुंचाने के लिए। चलिए फिलहाल यहाँ पे सिग्नल मिल चुका है हमको, येलो सिग्नल। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग हॉर्न बजा के अब डिपार्ट कर रहे हैं। तो यहाँ पे सिग्नल देख के आपको क्या लग रहा है कि हमारा होने वाला है ट्रैक्स चेंज, क्योंकि सिग्नल के ऊपर में वाइट कलर के लाइट्स जल रहे थे, तो अभी हमारा होने वाला है ट्रैक्स चेंज। रुकिए मैं आपको ट्रैक्स चेंज दिखाता हूँ कैसा लग रहा है।
मैं आपको सारे हॉर्न सुनाऊंगा एक एक करके, ज़रा वीडियो के साथ बने रहना लास्ट तक, क्योंकि आपको इस जर्नी में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। काफ़ी सारे क्रॉसिंग्स आपको देखने को मिलेगा। वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने आपको एक दो शानदार क्रॉसिंग्स मैंने आपको दिखा दिया। एक गुड्स ट्रेन का था जो कि हमारे लेफ्ट साइड से क्रॉस हो रही थी, और ये देखिए फिलहाल हमारा ट्रैक सेंस चल रहा है। हम लोग ज़्यादा स्पीड नहीं करेंगे, 30 पे रखेंगे अभी, अप्रॉक्स 30 है हमारा स्पीड अभी। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं राइट साइड में वैग 9 के साथ में BC ने रेक के साथ एक गुड्स ट्रेन खड़ी है। और लेफ्ट साइड में ये क्या है पता नहीं, कोच को यहाँ पे सर्विस वगैरह किया जाता हो सकता है, मुझे ठीक से पता नहीं चल रहा है देख के। अगर आपको पता हो कि लेफ्ट साइड वाला ये क्या है जिसमें रेलिंग लगा हुआ है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बता देना। और आज हम लोग जो रूट खेल रहे हैं ज़रा आप लोग गेस कीजिए, मैं पॉल ऑप्शन क्रिएट कर दूंगा, उसमें आप लोग अपना आंसर बता दीजिएगा कि ये कौन सा रूट मैं खेल रहा हूँ। ये मैं इस वीडियो के बिल्कुल लास्ट में बताऊंगा कि आज हम लोग कौन सा रूट खेल रहे हैं, अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने आपको बहुत बार बता दिया इस रूट के बारे में। अब आप लोग भी बताओ। ये देखो फिलहाल अभी हम लोग जो स्टेशन स्किप कर रहे हैं ये कौन सा, दमदम जंक्शन। दमदम जंक्शन को स्किप कर रहे हैं हम लोग, हॉर्न बजाते हुए स्किप करते हैं। तो गाइस ज़्यादा स्पीड नहीं करेंगे, यहाँ का स्पीड लिमिट 20 है लेकिन मैं 37 में चला रहा हूँ। अब देखो यार ये रियल वर्ल्ड तो नहीं है और मैं प्रोफेशनल लोको पायलट भी नहीं हूँ, क्योंकि बहुत लोग मुझे कहते हैं कि भाई तुम यार कुछ नियम वगैरह मानते नहीं हो और यार कैसे चलाते हो। तो यार देखो यार मैं कोई प्रोफेशनल पायलट हूँ नहीं, मैं बिल्कुल नौसिखिया पायलट हूँ। बस अच्छा लगता है चलाने में, एंटरटेनमेंट होता है, इसीलिए चलाता हूँ, इसीलिए गेम खेलता हूँ। आप लोग भी वही करते होगे जिनको ट्रेन्स पसंद है। तो हम लोग अब धीरे धीरे मेन लाइन पे आएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक डीजल लोकोमोटिव। अच्छा ये नीचे वाला लोको शेड है क्या, पता नहीं, हो सकता है कोई ये लोको शेड होगा। तो एक EMU train भी दूर में आपको दिखाई दे रहा होगा, मैं आपको दिखाना भूल गया। और डीजल लोकोमोटिव भी है, एक नहीं दो दो डीजल लोकोमोटिव्स। और ये होपफुली एक लोको शेड ही है। राइट साइड से एक क्रॉसिंग चल रहा है, मैं आपको पीछे से दिखाता हूँ। एक एक्सप्रेस ट्रेन का क्रॉसिंग है वैप 7 के साथ में, पता नहीं कौन सा ट्रेन है ये, ICF के साथ में जा रही है। अगर ये हॉर्न मार के जाती तो यार और मज़ा आता और ज़्यादा देखने में अच्छा लगता। तो ये जो ट्रैक्स है हमारा, इस ट्रैक्स के राइट साइड में जो ट्रैक्स जा रही है वो बोनगांव के साइड में जा रही है, हसनाबाद, बोनगांव, हावड़ा, ये सब के साइड में जा रहा है। आपको दिख रहा है कि यहाँ पे लिखा हुआ है टू हावड़ा, बोनगांव, ये सब लिखा हुआ है। तो ये ट्रैक्स उसी साइड में जा रहा है।
चलिए हमारा देखो यार कितना खतरनाक स्मोकिंग कर रहा है हमारा एल्को लोकोमोटिव, आपको दिख रहा होगा स्मोक का जो है सर्कल बना रहा है एल्को लोकोमोटिव। स्मोकिंग काफ़ी गजब का करता है। अब आप लोग साउंड सुन लो थोड़ा एल्को लोकोमोटिव का, आप लोग थोड़ा सा साउंड सुन लो और कमेंट्स में बता देना कैसा लग रहा है। 110 का मिल चुका है स्पीड लिमिट। चलिए हम लोग उठाते हैं जल्दी जल्दी से 110 पे। कैसा लग रहा है इस कमेंट्स में बताओ जल्दी से। और ये देखिए राइट साइड में जो ट्रैक्स जा रही है वो डानकुनी के साइड में जा रही है। Dankuni CC link, Dankuni Calcutta link लिखा हुआ है, शायद यही होगा। और हम लोग फिलहाल जा रहे हैं कैलकाटा सबर्बन लाइन से, मतलब ये सबर्बन लाइन है जहाँ पे लोकल ट्रेन्स चलती हैं, EMU trains चलते हैं। और WDM3 अपना फुल पावर लगा दिया है ताकि जल्द से जल्द हम लोग 110 के स्पीड में पहुंच पाए। और यहाँ पे राइट साइड में आप देख सकते हो एक EMU train का क्रॉसिंग चल रहा है, EMU train का क्रॉसिंग चल रहा है। मैं आपको अब डोर व्यू से भी दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये हम लोग अंदर में आ गए और ऊपर में, हाँ ये मैं आपको दिखाना भी भूल गया, ये देखिए ऊपर में एक लोकल ट्रेन खड़ी है। ये नज़ारा कैसा लग रहा है गाइस? इस नज़ारे के लिए एक लाइक ठोकना तो बनता ही है। देखो ऊपर में लोकल ट्रेन खड़ी है और हम लोग नीचे से क्रॉस कर रहे हैं। ये नज़ारा काफ़ी अच्छा नज़ारा था, अगर कुछ पिक्चर्स वगैरह खींच सकते तो बहुत ही अच्छा होता। चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम कर लेंगे। सामने 80 का स्पीड लिमिट आ रहा है, हम लोग जल्द से जल्द स्पीड को रिड्यूस कर लेते हैं। और सामने जो स्टेशन आ रहा है बेलघड़िया, बेलघड़िया स्टेशन अभी सामने आ रहा है। और एक प्रबल WDM3 के साथ में एक BCNA वाली गुड्स ट्रेन है जो कि वेटिंग पे खड़ी है, बस ओवरटेक्स फेस कर रही है। जो भी ट्रेन्स का क्रॉसिंग आपको देखने को मिल रहा है उनका ओवरटेक्स फेस कर रही है ये ट्रेन BCNA rake. चलिए हम लोग स्पीड के अंदर में आ चुके हैं। येलो सिग्नल हमको मिला है और आप लोग ट्रैक साउंड सुनाई नहीं दे रहा है ना आप लोगों को, मैं पीछे लेके चलता हूँ, अब सुनाई देगा आप लोगों को ट्रैक साउंड्स। अभी वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बहुत ही मतलब बहुत देर से मैं आपको लोकोमोटिव का साउंड सुना रहा था, तो अभी मैं आपको थोड़ा सा कोचेस का साउंड भी सुना देता हूँ। आप लोग सुनिए और बताइए कमेंट्स में कैसा लग रहा है। एक्सप्रेस आ रहा है वैप 4 के साथ में, LHB के साथ में ट्रेन है। देखो आप लोग, कौन से शेड का लोकोमोटिव था आपने देखा क्या? मैं तो यार देख नहीं पाया, इतना जल्दी गया वो, मैं देख ही नहीं पाया। तो guys Maitree express international train है, आपको तो पता ही है, आप लोग काफ़ी दिन से कह रहे थे इसका जर्नी करने के लिए। तो आज का ये जो जर्नी है हमारा बस छोटा सा ही जर्नी होने वाला है। और इस रूट में गाइस बांग्लादेश वाला सेक्शन तो नहीं है फिलहाल, जितना सेक्शन है हम लोग उसका थोड़ा सा ही कवर कर पाएंगे, क्योंकि अगर पूरा कवर करने जाएंगे तो यार बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा। अरे यार आप लोग में से ज़्यादातर लोग वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट देखते हो, मुझे यार पता है, मुझे यूट्यूब में पता चलता है। बस कोई कोई लोग हैं जो पूरा वीडियो को देखते हैं। वैसे ये आपके ऊपर है, आपको कैसा लग रहा है फिर आप उस हिसाब से देखते हैं। मैं आपको एक बार क्रॉसिंग दिखा देता हूँ कि हमारा ट्रेन का क्रॉसिंग कैसा लग रहा है। चलिए मैं वापस से स्पीड को इंक्रीज़ करता हूँ और उसके बाद मैं आपको क्रॉसिंग दिखाऊंगा। सामने एक स्टेशन आ रहा है, अगरपारा स्टेशन। अगरपारा स्टेशन को अभी हम लोग क्रॉस करने वाले हैं। अभी आप लोग क्रॉसिंग देखिए मेरा कैसा लग रहा है गाइस क्रॉसिंग, मुझे ज़रूर से बताना। तो सामने 25 का स्पीड लिमिट है। चलो हम लोग स्पीड को रिड्यूस कर लेते हैं और जल्दी से जल्दी करना पड़ेगा स्पीड को रिड्यूस, क्योंकि सामने का सिग्नल रेड भी हो सकता है। अगरपारा स्टेशन में ये देखो एक EMU खड़ी है, आपको राइट साइड में दिख रहा होगा, एक EMU train खड़ी है। तो यहाँ पे आज हमको टोटल 3 टाइप के EMU train देखने को मिले। और थोड़ा सा स्पीड को रिड्यूस करना चाहिए। ब्रेकिंग कमाल का है गाइस इसका, ब्रेक्स काफ़ी तेज़ी से लगते हैं इसके, बट एक्सेलरेट इतना जल्दी नहीं हो पाता WDM 3A से। कोई बात नहीं, हम लोग मैनेज कर लेंगे। और एक और एक्सप्रेस ट्रेन का क्रॉसिंग हो रहा है, आपको राइट साइड से दिख रहा होगा, मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ। ये देखिए वैग 7 के साथ में विजयवाड़ा था ना वैग 7, इसके साथ में ICF train का क्रॉसिंग चल रहा है। और अभी हम लोग फिलहाल रेड सिग्नल मिल रहा है हमको, तो हम लोग सामने जाके रुक जाएंगे। ये देखो आपको भी दिख रहा होगा, हम लोग ऑलरेडी रुक चुके हैं। और ये लोको पायलट जी बैठे हुए हैं। लोको का जो अंदर का नज़ारा है कुछ इस तरह का लग रहा है, आपको भी दिख रहा होगा कैसा लग रहा है। और देखते हैं कब तक हमको सिग्नल मिलता है गाइस। वैसे सिग्नल मिल क्यों नहीं रहा पता नहीं, देखते हैं कब तक सिग्नल मिलता है। अच्छा मिल भी गया, चलिए फिर अब डिपार्ट करते हैं। येलो सिग्नल मिला है और ट्रैक चेंज होने वाला है हमारा। तो गाइस अभी हमको मेन लाइन पे डाल रहे हैं, अभी हम लोग स्लो लाइन पे चल रहे थे और अभी हमको मेन लाइन पे डाला जा रहा है। चलिए हॉर्न बजा के डिपार्ट करते हैं।
चलिए मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ। यहाँ से जो ट्रैक साउंड्स है ना काफ़ी अच्छे से सुनाई देगा आपको। मेरा कहने का मतलब है डोर व्यू से दिखाता हूँ। चलिए, कितना खतरनाक स्मोक कर रही है आपको दिख रहा होगा ऊपर में। और अभी हमारा होने वाला ट्रैक चेंज, जरा सामने में देखिए, सामने में आपको दिख जाएगा। ये देखिए हमारा लोकोमोटिव दिख रहा है और ये हो रहा है हमारा ट्रैक चेंज। देखिए कैसा लग रहा है, कमेंट्स में बता देना कैसा लग रहा है ट्रैक चेंज। अब हम लोग वापस से, हम लोगों को 110 का स्पीड लिमिट मिलने वाला है सामने जाके, तो फिर हम लोग इंक्रीज करेंगे स्पीड को। और सामने और कौन कौन से ट्रेन का क्रॉसिंग होता है ज़रा वो भी देखते हैं। तो गाइस मुझे सामने में एक EMU train दिखाई दे रहा है, तो अभी समझ में आ रहा है कि हमको क्यों रेड सिग्नल मिला था। तो ये EMU train जो है इसको सिग्नल नहीं मिला है, ये ट्रैक पे रुकी हुई है, जिसके चलते हमको जो है स्लो लाइन से अब मेन लाइन पे डाला जा रहा है और इस EMU को साइड कर दिया गया है। आपको सामने दिखेगा क्योंकि मुझे यहाँ से दिख रहा है। आप लोग पता नहीं वीडियो को फुल स्क्रीन में देख रहे हो या फिर हाफ स्क्रीन में, लेकिन मुझे यहाँ से दिख रहा है EMU। और सामने से एक और ट्रेन भी आ रही है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। मुझे हॉर्न वगैरह सुनाई दे रहा है उस ट्रेन का। ये देखिए हॉर्न आपको सुनाई दे रहा है WDM 3D के साथ में। ये देखिए ICF train का क्रॉसिंग चल रहा है। और ये देखिए EMU train को अभी हम लोग कर रहे हैं ओवरटेक। ये नज़ारा काफ़ी शानदार है गाइस, मैं आपको ऐसे दिखाता हूँ। ये देखिए ये नज़ारा कैसा लग रहा है, मुझे कमेंट्स में बता देना गाइस। आज मैंने आपको काफ़ी सारा अच्छा अच्छा नज़ारा दिखाया, तो जिसके लिए एक लाइक ठोकना तो यार बनता ही है यार। आप लोग लाइक नहीं करते हो यार, ऐसे ही चले जाते हो वीडियोस देख के। अगर अच्छा लगता है तो ज़रूर से लाइक कर दिया करो, क्योंकि तभी उससे मुझे भी पता चलेगा कि हाँ भैया ये चीज़ आपको पसंद आया, मुझे इस तरह के वीडियोस बनाना चाहिए। तो फिलहाल देखिए हम लोग सोदपुर स्टेशन को अभी स्किप करने वाले हैं। हॉर्न बजा देता हूँ मैं। maitree express एक AC express category की ट्रेन है और यहाँ पे देखिए EMD के साथ में एक कंटेनर वाली गुड्स ट्रेन वेटिंग में खड़ी है। रेड सिग्नल इसको मिला है। मिक्स्ड कंटेनर है, काफ़ी कलरफुल दिख रहा है, आपको भी दिख रहा होगा। ये देखिए मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, कहाँ गया, ये रहा। ये देखिए काफ़ी सारे कंपनीज लिखा हुआ है इसमें।
और अभी मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ। यहाँ से देखिए कैसा लग रहा है नज़ारा। और कोचेस का वाइब्रेशन काफ़ी अच्छा हो रहा है। मैं थ्रॉटल एकदम 100% पे कर दिया हूँ ताकि हम लोग जल्द से जल्द 110 के स्पीड में पहुँच सके। वैसे गाइस maitree express का जो मैक्सिमम परमिसेबल स्पीड है वो 95 किलोमीटर पर आवर का है। मैंने रिसर्च किया तो मुझे पता चला, लेकिन अगर गेम में मैंने 95 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में चलाया तो यार इतना मज़ा नहीं आएगा। 100 के ऊपर में उठाना ही पड़ेगा, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा। इसीलिए मैं 110 तक जाने की कोशिश कर रहा हूँ हर बार। यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में कुछ ट्रेन्स खड़े हैं, सॉरी ट्रेन्स नहीं लोकोमोटिव्स है। ये देखिए दो EMDs locomotive और यहाँ पे एक वैग 5, क्या लिखा हुआ है, वैग 5D। अरे वाह, ये तो मैंने पहली बार देखा है वैग 5D। और ये WCM 2P, ये इस साइड में आती है क्या WCM 2P? अच्छा, एक मैं शानदार क्रॉसिंग मैंने मिस कर दिया। वैब 5 के साथ में हमसफ़र एक्सप्रेस का क्रॉसिंग, अमूल वैब 5 के साथ में हमसफ़र एक्सप्रेस का क्रॉसिंग चल रहा है। कमेंट्स में बताना कैसा लग रहा है। और इस साइड में अभी इस वक्त कौन सा हमसफ़र ट्रेन का क्रॉसिंग चल रहा है पता नहीं यार। अगर आपको मेरा मतलब अगर आप गेस कर सकते हो तो ज़रूर से बता देना कि ये कौन सा हमसफ़र एक्सप्रेस है इसका की क्रॉसिंग चल रहा है। चलो हम लोग ट्रेन को पकड़ लेते हैं और यहाँ से वापस मैं आपको दिखाता हूँ। सामने खरदा स्टेशन में अभी हम लोग स्किप करने वाले हैं। खरदा स्टेशन से अगर आप लोग कोई ये वीडियो देख रहे हो तो ज़रूर से मुझे कमेंट से बता देना। देखिए यार कितना मस्त ये एक्शन लग रहा है, देखिए बिल्कुल रियल जैसा लग रहा है ये क्रॉसिंग, लेवल क्रॉसिंग। कैसा लग रहा है स्टेशन का क्रॉसिंग मुझे ज़रूर से बताना। मुझे बिल्कुल रियलिस्टिक लग रहा है क्रॉसिंग। ट्रैक साउंड भी काफ़ी अच्छे आ रहे हैं गाइस। साइड के ट्रैक्स पे सिग्नल अभी ग्रीन हो चुका है। अब देखते हैं कौन सा ट्रेन आने वाला है हमको क्रॉस करने के लिए। काफ़ी शानदार क्रॉसिंग, देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो सामने से एक गुड्स ट्रेन का क्रॉसिंग अभी होने वाला है और हम लोग लेफ्ट साइड से एक लोकल ट्रेन को अभी ओवरटेक कर रहे थे। तो वैग 7 के साथ में, अच्छा दो वैग 7 है, ट्विन वैग 7 के साथ में एक BCNA goods train है जिसको कि अभी हम लोग ओवरटेक कर रहे हैं। और अभी हमको धीरे धीरे ब्रेक्स लगाना पड़ेगा क्योंकि 80 का स्पीड लिमिट आ चुका है। और अभी राइट साइड के ट्रैक्स पे सिग्नल तो रेड होगा, जो कि जाहिर सी बात है क्योंकि अभी अभी एक गुड्स ट्रेन गुजरी है।
चलिए फिर अभी ऑलमोस्ट हम लोग काफ़ी देर तक ट्रेन को चला चुके हैं। अभी सामने में जाके जैसे ही हमारा ये स्टेशन स्किप होगा, अभी सामने कौन सा स्टेशन आ रहा है, होपफुली बैरकपुर स्टेशन है। बैरकपुर स्टेशन को हम लोग जैसे ही स्किप करेंगे हम लोग इस वीडियो को एंड कर देंगे, क्योंकि ऑलरेडी जो है ये वीडियो 20 मिनट्स के ऊपर हो चुका है, तो और मैं ज़्यादा लंबा करना नहीं चाहता। अभी सामने चलिए फिर हम लोग वीडियो को एंड कर देंगे। बैरकपुर स्टेशन में अभी हम लोग स्किप करने वाले हैं। बैरकपुर में एक बहुत ही फेमस फूड मिलता है, अगर आपको पता होगा तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर से बता देना। स्पेशली जो लोग वेस्ट बंगाल से हो या फिर कोलकाता साइड से हो, उनको तो यार पक्का पता होगा कि बैरकपुर में क्या चीज़ फेमस है, मतलब फूड के साइड से एक बहुत ही फेमस चीज़ मिलता है। और यहाँ पे बैरकपुर का जो नज़ारा आप लोग देख लो कैसा नज़ारा है। WDM 3D local train, और लेफ्ट साइड में देखो एक कितना प्यारा सा WDM 3D लग रहा है। और ये देखो गाइज यहाँ पे जो नज़ारा है मैं आपको दिखाता हूँ, रुक जाइए। यहाँ पे एक मस्त नज़ारा था गाइज जो कि मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये जो ट्रैफिक है ये बिल्कुल बीच में फंसा हुआ था और ये ट्रेन के अंदर से कैसे निकल रहे हैं देखो यार। ये पहिए तो दिख रहे हैं लेकिन कार किधर है गाइस। ये अजीब अजीब नज़ारा आपको MSTS में बहुत ही कॉमन है गाइस, आपको दिखता रहेगा। ये देखिए फिर से यहाँ पे अभी लेवल क्रॉसिंग का जो गेट है वो क्लोज हो चुका है। पता नहीं कोई ट्रेन आ रही है क्या, ये फिर क्लोज कैसे हो गया पता नहीं गाइस, हो सकता है कोई ट्रेन आ रही है जिसके चलते ये अभी क्लोज हो चुका है। चलिए हम लोग ट्रेन के पास में चलते हैं। तो गाइस हम लोग ऑलरेडी स्किप कर चुके हैं बैरकपुर स्टेशन को, और इस ट्रेन का जो अगला स्टॉप है वो है गेड़े। गेड़े स्टेशन में ये रुकने वाली है। जो स्टेशन है गेड़े स्टेशन वो बिल्कुल लास्ट के साइड में है, वेस्ट बंगाल के लास्ट के साइड में है, बॉर्डर के साइड में। तो वो तो इस रूट में अवेलेबल है ही नहीं, तो मैं कहाँ से दिखाऊं। चलिए कोई बात नहीं। अभी राइट साइड में एक टैंकर वाली गुड्स ट्रेन जो कि वेट कर रही है, सिग्नल नहीं मिला है। और गाइस मैं सोच रहा था वीडियो को यहीं पे एंड कर दूं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लंबा हो चुका है, मैंने आपको पहले भी बता दिया। तो कमेंट्स में ज़रूर से बताना ये जर्नी कैसा लगा आपको। मुझे तो थोड़ा बहुत रियल वाला फील आ रहा था, उम्मीद करता हूँ कि आपको भी आ रहा होगा। तो कमेंट्स में ज़रूर बता देना कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो, और अगर अच्छा लगा होगा एक लाइक ज़रूर से ठोक देना। और नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द लाऊंगा। और यहाँ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर से करके जाना अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हो। तो आपसे फिर मिलेंगे किसी अगले वीडियो पे, तब तक के लिए सायोनारा और बाय।